तो दोस्तों आज है 17 July 2022। मार्केट हाईली वॉलेटिलिटी के कारण फिलहाल कोई मेनलाइन आईपीओ तो मार्केट के ऊपर लॉन्च नहीं हो रहा है, बट एसएमई आईपीओ यानी small and medium enterprises IPO जो है वो लगातार हमें लॉन्च होता हुआ नजर आया। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे एक ऐसे ही एसएमई आईपीओ जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट के ऊपर ओपन होगा, जो कि इन फ्यूचर में आपको बहुत ऊपर तक ले जा सकता है, क्योंकि कंपनी बेसिकली रिन्यूएबल सेक्टर के ऊपर काम करता है। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले कंपनी के ऊपर थोड़ा डिटेल में, उसके बाद कंपनी का फाइनेंशियल बैकग्राउंड चेक करेंगे, आईपीओ से रिलेटेड हर एक जानकारी दूंगा और इन पे हम बात करेंगे कि आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या लिस्टिंग के लिए आपको वेट करना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों कंपनी का नाम आपके सामने है। तो कंपनी का नाम है अग्नि ग्रीन पावर लिमिटेड। तो नाम से आपको पता चल गया बेसिकली कंपनी ग्रीन सेक्टर या रिन्यूएबल सेक्टर के ऊपर काम करता है। अब चलिए देख लेते हैं कि कंपनी एक्चुअल क्या काम करता है, कौन कौन से सेगमेंट, क्योंकि अगर हम बात करें रिन्यूएबल सेक्टर में बहुत सारा अलग अलग सेगमेंट है, जैसे कि solar power energy, wind power energy. तो देखिए Agni green power limited also manufacture solar home lightning system, solar street lightning system, solar power conditioning unit, solar inverter. तो ये सारे चीज़ जो है प्रोडक्ट है कंपनी का, मेनली प्रोडक्ट। तो कंपनी बेसिकली सोलर एनर्जी के ऊपर ही काम करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कंपनी का फाइनेंशियल बैकग्राउंड, जो कि हर एक कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, ये यहाँ पे पूरा का पूरा फिगर इन लैक्स पे है, तो मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा ताकि आपको सुनने और समझने में थोड़ा सा ईजी लगे। तो बेसिकली कंपनी फाइनेंशियल ईयर 19 में टोटल जो रेवेन्यू कमाया था ऑलमोस्ट 31 करोड़ के ऊपर। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 20 में वो रेवेन्यू के अंदर थोड़ा गिरावट आया, ऑलमोस्ट 23 करोड़ के आसपास हो गया था। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 21 पे लगभग 35 करोड़, काफ़ी अच्छा जंप भी देखने को मिला था। उसके बाद अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 22 की, पूरा तो नहीं यहाँ पे डेटा नहीं दिया, बट ऑलमोस्ट 3 क्वार्टर आप मान के चल सकते हो, ऑलमोस्ट 7 करोड़ के आसपास कंपनी रेवेन्यू जनरेट किया। और उसके साथ साथ अगर हम बात करें कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी नेट प्रॉफिट जो कि 19 में आया था ऑलमोस्ट बाईस करोड़ के, सॉरी दो करोड़ के आसपास, two point two three crore, क्योंकि ये पूरा फिगर लैक्स में है तो मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बोल रहा हूँ। उसके बाद अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 20 में सिर्फ और सिर्फ 10 लाख के आसपास ही कंपनी जो कि नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। उसके बाद ऑलमोस्ट साढ़े दस लाख। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिर्फ और सिर्फ 7 लाख का ही रेवेन्यू जनरेट किया। तो सिंपल सी बात है कि रिन्यूएबल सेक्टर या पावर सेक्टर का हो गए, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी बहुत ज़्यादा आपको फाइनेंशियली स्ट्रांग होगा, ऐसा नहीं, क्योंकि हर एक कंपनी दोस्तों टाटा पावर या adani green नहीं होता। तो ये आपको दिमाग में ज़रूर होना चाहिए। अब देखिए छोटे कंपनी है तो इनिशियल स्टेज में है तो थोड़ा टाइम भी देना पड़ेगा कंपनी को। नेक्स्ट अगर हम बात करें आईपीओ से रिलेटेड डिटेल, जैसे कि आप देख सकते हो ये आईपीओ मार्केट के ऊपर ओपन होगा ट्वेंटी ऑफ जुलाई के दिन। उसके बाद 3 दिन तक आईपीओ मार्केट के ऊपर ओपन रहेगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन या ट्वेंटी सेकेंड, मतलब यहाँ पे 22 जुलाई को यह आईपीओ का क्लोजिंग डेट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें ये आईपीओ में जो भी शेयर एलोकेट किया गया है सारे शेयर का जो फेस वैल्यू है वह है 10 रुपये पर शेयर। नेक्स्ट अगर हम बात करें जो ये आईपीओ में प्राइस रखा गया सिर्फ और सिर्फ 10 रुपये का, मतलब बहुत ही ज़्यादा चीप वैल्यूएशन में आप बोल सकते हो ये आईपीओ को मार्केट के ऊपर लॉन्च कराया जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ दस रुपये इसका एक शेयर आपको मिल जाएगा। अब देखिए एसएमई आईपीओ है तो आपको एक लॉट में ह्यूज एकदम से बल्क में आपको खरीदना पड़ेगा। जैसे कि आप, आप देख सकते हो इसका एक लॉट का जो टोटल नंबर ऑफ क्वांटिटी है लगभग दस हज़ार, मतलब आप अगर अप्लाई करना चाहते हो तो एक लॉट मिनिमम अप्लाई करना ही पड़ेगा। एक लॉट के लिए टोटल आपको दस हज़ार क्वांटिटी का शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि यही इसका मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें आईपीओ का साइज़, तो देखिए ऑब्वियसली छोटे आईपीओ है, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस मैं शुरू में ही आपको बोल रहा था, तो जिस वजह से आईपीओ का साइज़ भी छोटा है, टोटल 5.25 करोड़ का, जिसके अंदर पूरा का पूरा फ्रेश इक्विटी शेयर ऐड किया जा रहा है। मतलब कंपनी का जो प्रोमोटर है अपना स्टेक नहीं सेल कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इशू टाइप, ऑब्वियसली एक fixed price issue type IPO है, तो मेन लाइन आईपीओ और एसएमई आईपीओ में ये एक डिफरेंस होता है। मेन लाइन आईपीओ बेसिकली हमने देखा था इसके पहले होता है, और जो यहाँ पे SME IPO basically fixed price issue IPO होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें जब ये मार्केट के ऊपर लिस्ट होगा, ऑब्वियसली एसएमई आईपीओ तो एनएससी एसएमई के ऊपर लिस्ट होगा। उसके साथ साथ अगर हम बात करें रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए टोटल 50% शेयर एलोकेट किया गया है, साथ साथ एच एन आई या एन ए आई के लिए टोटल 50% शेयर एलोकेट किया गया है। तो ये सारे कंपनी का जो मेन प्रोमोटर है, प्रोमोटर का नाम भी यहाँ पे दिया हुआ है। अब चलिए हम बात करेंगे ये आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कुछ डेट, जैसे कि आप राइट साइड में देख सकते हो, राइट साइड में यहाँ पे सारे डेट वगैरह दिया हुआ है। जैसे कि आईपीओ ओपन होगा ट्वेंटी ऑफ जुलाई 2022 को, उसके बाद ये आईपीओ मार्केट के ऊपर रहेगा तीन दिन के लिए, ट्वेंटी, ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड ये आईपीओ का क्लोजिंग डेट है। उसके बाद अगर आपने आईपीओ में अप्लाई किया तो आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिला या नहीं मिला वो आपको पता चलेगा ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई 2020 के दिन। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर आपको आईपीओ में अलॉटमेंट नहीं मिला तो उस केस में आपका जो पैसा है वो आपके फिर से अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा 28 जुलाई के दिन। अगर आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल गया तो आपका जो शेयर है वो आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होगा ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई, और ये आईपीओ मार्केट के ऊपर लिस्ट होगा फर्स्ट अगस्त 2022 को। अब देखिए सिंपल सी बात है, मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, मार्केट लगातार गिर रहा है, बस हमने देखा एक दो दिन रिकवर हो रहा है तो चार दिन गिर रहा है। तो ये सब चीज़ आपके दिमाग में होना चाहिए इन्वेस्ट करने से पहले। तो जिस वजह से हमने देखा बड़े बड़े जो मेन लाइन आईपीओ अभी लास्ट एक दो महीने से कोई बहुत खास आईपीओ नहीं आ रहा है, तो जिस वजह से हमने मार्केट भी बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल चल रहा है, तो मेरे ख्याल से इन्वेस्ट करना तो सही नहीं है, बट इस डेट को आप थोड़ा सा नोट करके रख सकते हो। जब आईपीओ मार्केट के ऊपर लिस्ट होगा तब यहाँ पे ओपन मार्केट के ऊपर, क्योंकि आईपीओ मतलब ये जो कंपनी का शेयर रखा गया बहुत ही चीप वैल्यूएशन में, तो दो चार आप वहाँ पे बाई कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो कि रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ, जैसे कि कोई भी रिटेल इन्वेस्टर्स अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम एक लॉट अप्लाई करना ही पड़ेगा, जो कि मैं आपको शुरू में बोल रहा था, एक लॉट में टोटल दस हज़ार क्वांटिटी का शेयर आपको ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा, वही इसका मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी है। अमाउंट अगर आप एक लॉट अप्लाई करते हो तो आपको टोटल एक लाख रुपये जो कि यहाँ पे ब्लॉक्ड हो जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें कोई भी retail investor max to max दो लॉट अप्लाई कर सकता है, दो लॉट के लिए टोटल दो लाख सॉरी यहाँ पे दो हज़ार क्वान्टिटी सॉरी यहाँ पे बीस हज़ार क्वान्टिटी का शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा, जो कि आपका पैसा लगेगा टोटल दो लाख का। ठीक है, बेसिकली हमने देखा कि मेन लाइन IPO के केस में ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार के भीतर ही हो जाता है, चौदह से पंद्रह हज़ार के भीतर एक लॉट का टोटल कीमत रहता है, बट इस केस में एस एम IPO के केस में लाख के ऊपर रहता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कंपनी का जो प्रोमोटर उनके पास आज की डेट पे लगभग 76.26% का स्टेक है, जो कि IPO जब मार्केट के ऊपर लिस्ट होगा उनका जो स्टेक है वो कम होके लगभग 55.76% का स्टेक में आ जाएगा। तो ओवरऑल अगर हम बात करें कि कंपनी ख़राब नहीं है, फ्यूचर में ग्रोथ का चांस है, बट अभी अगर हम बात करें जो मार्केट का कंडीशन है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, जिस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ इग्नोर करना ही बेटर होगा। अब बहुत लोगों के दिमाग में आएगा कि सर इसका gmp कितना चल रहा है, ग्रे मार्केट प्रीमियम, तो बेसिकली देख सकते हो आप IPO का जो साइज़ है वो बहुत ही छोटा है, साढ़े पाँच पाँच करोड़ के आसपास। तो जिस वजह से इस टाइप का जो एस एम ई IPO रहता है इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम वो इनएक्टिव रहता है, क्योंकि जो ऑपरेटर है इसको बहुत ही आसान तरीके से ऑपरेट कर सकता है, क्योंकि मतलब प्राइस ही इतना छोटा है, जो कि IPO का साइज़ ही इतना छोटा है, जिस वजह से। बाकी अगर हम बात करें फाइनेंशियल बैकग्राउंड मुझे ठीक ठाक लगा, बहुत ज़्यादा कोई ग्रोथ नहीं है, बट हाँ एटलीस्ट लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है, तो ये सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट है। दूसरा यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी धीरे धीरे यहाँ पे ग्रोथ होने की कोशिश कर रहा है, बट हाँ कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी अच्छा है। उसके साथ साथ कंपनी का जो मेन अगर हम बात करें ब्रांच, तो बेसिकली नॉर्थ ईस्ट इंडिया में है, असम, मिजोरम, त्रिपुरा के अंदर, छत्तीसगढ़, तो ये सारी जगह पे कंपनी का जो मेन ब्रांच है। अब देखने हैं कि कंपनी कैसा काम करते हैं, तो वो ऑब्वियसली मार्केट को वो जब आएगा, लॉन्च होगा, डेफिनेटली हमें पता चल जाएगा। तो ओवरऑल अगर हम बात करें यहाँ पे जो मेरा सिंपल सा आपको स्ट्रेटजी रहेगा कि अभी यहाँ पे आप इग्नोर कीजिए, बाकी जब मार्केट के ऊपर लिस्ट होगा फर्स्ट अगस्त, उस डेट को आप नोट करके रख सकते हो, तब यहाँ पे ओपन मार्केट के थ्रू यहाँ पे आप छोटा मोटा एक दो क्वान्टिटी यहाँ पे आप बाई कर सकते हो अगर आप बाई करना चाहते हो तो। तो दोस्तों आगे मुझे जितने भी जानकारियाँ मिलेंगी स्पेशली IPO से रिलेटेड, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, रिजल्ट से रिलेटेड, हर एक जानकारी मैं आपको देता जाऊँगा। सिंपल चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।